नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel में। आज इस वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा न्यू वैकेंसी के बारे में। न्यू वैकेंसी यहाँ पर जो है आरआरबी ओर से निकल कर आ रही है ग्रामीण बैंक की। यहाँ पर आपकी ये वैकेंसी से, ठीक है, क्लर्क की पोस्ट है और पीओ की यहाँ पर जो है आपकी ये पोस्ट है। 2023 के लिए नोटिफिकेशन आ चुका है। कौन से कैंडिडेट यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे, क्या क्वालिफिकेशन इसमें मांगा है, किस तरीके से आपको इसमें अप्लाई करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स लगने वाले हैं, ऑल ओवर डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बता दूंगा किस तरीके से आपको इस पोस्ट के लिए अप्लाई करना है, ठीक है। ऑल ओवर डिटेल्स यहाँ पर आपको इस वीडियो में देखने को मिल जाएगी। तो वीडियो में दोस्तों आप लोग लास्ट तक बने रहेगा, सारी डिटेल मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जो लोग मेरे चैनल पर अभी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेगा ताकि कोई भी अपडेट वीडियो दोस्तों आप लोग से मिस ना हो जाए, सबसे पहले आपको अपडेट मिलती रहे। चलते हैं हम लोग ऑफिशियल नोटिफिकेशन की ओर। दोस्तों ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन है, यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। Institute of banking personnel selection यहाँ पर दिया गया हुआ है, ठीक है। यहाँ पर जो है 66 पेज का ये नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया हुआ है। कौन कौन सी पोस्ट है, तो रिक्रूटमेंट ऑफ ऑफिसर यहाँ पर स्केल वन, स्केल टू और स्केल थ्री की पोस्ट है। ऑफिस असिस्टेंट की यहाँ पर आपकी पोस्ट है, मल्टीपर्पज़ की यहाँ पर आपकी पोस्ट है, ठीक है। रीजनल रूरल बैंक की यहाँ पर आपकी पोस्ट है आरआरबी में। तो ये चीज़ यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। ऑफिशियल वेबसाइट से आपको अप्लाई करना है, ये ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है। यहाँ पर आप नोटिफिकेशन देख सकते हैं, यहाँ से आप डाउनलोड भी कर पाएंगे। यहाँ पर मैं शॉर्ट में आप लोग को बता देता हूँ, ये काफ़ी बड़ा नोटिफिकेशन है, जो भी इसमें इंपॉर्टेंट डिटेल थी वो पहले मैं आपको शॉर्ट्स में बता देता हूँ। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं कब से ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे, तो एक छः दो हज़ार तेईस से आप लोग उसमें ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। ओबीसी जनरल वालों के लिए यहाँ पर जो है आठ सौ पचास रुपये फीस लग रही है। एस सी एस टी वालों के लिए यहाँ पर जो है वन सेवेंटी फाइव फीस लगेगी। यहाँ पर जो है credit card, debit card, net banking through आप यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई जो है कर पाएंगे, फीस पेमेंट कर पाएंगे। यहाँ पर जो है लास्ट डेट कब है, इक्कीस से दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट है। तो अभी आपके पास काफ़ी समय है, ठीक है। अभी आपके पास बीस, अट्ठारह, उन्नीस, बीस दिन है, आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर एग्जाम कब होगा, तो यहाँ पर प्रीलिम्स जो होना है वो अगस्त मंथ में यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पर जो है डेट भी जारी कर दी जाएगी। इस ऑफिशियल वेबसाइट पर सारी अपडेट आपको देखने को मिलेगी। एडमिट कार्ड कब आएगा, तो यहाँ पर जो है बिफोर एग्जाम, ठीक है, इससे पहले पंद्रह दिन या वन वीक पहले आपको एडमिट कार्ड दे दिया जाएगा। फेज़ टू के एग्जाम कब होंगे, सितंबर मंथ में यहाँ पर जो है यहाँ पर आपके एग्जाम होने। अब पोस्ट यहाँ पर कितनी है, तो आप देख सकते हैं आठ हज़ार प्लस यहाँ पर पोस्ट है, ठीक है। यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑफिस असिस्टेंट के लिए यहाँ पर अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग एज क्राइटेरिया यहाँ पर दिया गया हुआ है। अब यहाँ पर जो है शॉर्ट में डिटेल्स जैसे अगर आप लोग देखेंगे तो ऑफिस असिस्टेंट की यहाँ पर पाँच हज़ार पाँच सौ अड़तीस पोस्ट हैं, सिर्फ बैचलर डिग्री यहाँ पर मांगा गया हुआ है। ऑफिस स्केल वन के लिए देखेंगे तो दो हज़ार चार सौ यहाँ पे आपको वैकेंसीज देखने को मिल जाएगी, ठीक है। बैचलर डिग्री इसमें भी यहाँ पर मांगा गया हुआ है। तीन सौ बत्तीस यहाँ पर ऑफिस स्केल टू के लिए आपको पोस्ट यहाँ पर देखने को मिल जाएगी ऑफिसर्स की। अगर इसे आप चेक करेंगे तो ऑफिस स्केल टू की चार्टेड अकाउंटेंट की इक्कीस पोस्ट आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगी friends. यहाँ पर वन ईयर का एक्सपीरियंस इसमें मांगा गया हुआ है सीए के लिए, ठीक है, आप देख सकते हैं। ऑफिस स्केल टू लॉ के लिए ऑफिसर के लिए यहाँ पर चौबीस पोस्ट हैं, जिसमें बैचलर डिग्री एलएलबी मांगा गया है विद मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स के साथ। टू ईयर का यहाँ पर जो एडवोकेरी एक्सपीरियंस आपके पास होना चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट यहाँ पर जो है आपको अलग अलग पोस्ट और देखने को मिल जाएगी। एग्रीकल्चर ऑफिसर स्केल टू की, मार्केटिंग ऑफिसर यहाँ पर स्केल टू की, ऑफिसर यहाँ पर जो स्केल थ्री की आपको पोस्ट देखने को मिल जाएगी, जिसमें यहाँ पर बैचलर डिग्री से भी आप अप्लाई कर पाएंगे। अब यहाँ पर मैं आपको डिटेल्स जो है फुल में बता देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कौन कौन से यहाँ पर जो है पार्टिसिपेटिंग है आरआरबी के बैंक्स। यहाँ पर आरआरबी के यहाँ पर पूरा दिया गया हुआ है, ब्रांचेस आप चेकआउट कर सकते हैं, स्टेट भी यहाँ पर दिया गया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पोस्ट के बारे में बता चुका हूँ। अगर आप लोग यहाँ पर जो है रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो यहाँ पर जो है आपको एज रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा। यहाँ पर अलग अलग पोस्ट के लिए अलग अलग एज क्राइटेरिया है, ठीक है friends. यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं। अगर आप लोग यहाँ पर जो है 18 प्लस हैं तो आप लोग ज़रूर इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। लास्ट यहाँ पर एज क्राइटेरिया आपको यहाँ पर जो है थर्टी देखने को मिलेगा। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से आते हो तो आपको एज रिलैक्सेशन भी इसमें मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोई आपको घबराने वाली बात नहीं है, आपको एज रिलैक्सेशन भी इसमें मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर हम और स्क्रॉल करते हैं, डिटेल्स यहाँ पर चेकआउट कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर reservation of person, benchmark disability के बारे में दिया गया है, ओबीसी कैटेगरी के बारे में यहाँ पर दिया गया हुआ है, जिसमें जो भी इस पर इंपॉर्टेंट डिटेल थी वो पहले मैं आप लोग को यहाँ पर क्लियर कर देता हूँ friends. यहाँ पर पोस्ट की हम लोग बात कर लेते हैं पहले। यहाँ पर जो है आपको डिटेल्स में कि क्या यहाँ पर एक्सपीरियंस भी मांगा गया हुआ है, तो आप देख सकते हैं कोई एक्सपीरियंस यहाँ पर नहीं मांगा है, ठीक है। अब अगर आप मल्टीपर्पज़ के लिए अप्लाई करते हैं तो सिर्फ बैचलर डिग्री आपसे मांगा गया हुआ है, desirable working knowledge of computer होना चाहिए। ऑफिस असिस्टेंट की अगर आप यहाँ पर बात करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर भी कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया हुआ है। बैंकिंग मैनेजर की पोस्ट है, ये बड़ी पोस्ट है, इसमें टू ईयर का यहाँ पर जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट में यहाँ पर जो है आपसे एक्सपीरियंस मांगा गया हुआ है, क्योंकि ऑफिसर की पोस्ट है, ठीक है। ऑफिसर की जो भी पोस्ट है उसमें यहाँ पर जो है आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक्सपीरियंस देखने को मिल जाएगा friends. नेक्स्ट यहाँ पर चार्टेड अकाउंट के लिए देखेंगे, वन ईयर का चार्टेड अकाउंटेंट यहाँ पर मांगा गया हुआ, ठीक है, एक्सपीरियंस इसमें भी आप चेकआउट कर सकते हैं। लॉ ऑफिसर के लिए चेकआउट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर पोस्ट देखने को मिल जाएगी। तो सारी चीज़ यहाँ पर दिया गया हुआ है, सारी चीज़ क्लियर यहाँ पर जो है बताई गई है, ठीक है। अब यहाँ पर जो है एप्लीकेशन फ़ीस के बारे में बात कर लेते हैं, कितनी फ़ीस लगेगी। फ़ीस यहाँ पर 175 आपकी लगने वाली है, ठीक है। यहाँ पे जो है अगर आप लोग S C S T P W B D candidate हैं तो ठीक है, बाकी 850 यहाँ पर जो है अदर कैंडिडेट्स वालों के लिए फ़ीस लगेगी। ऑफिस असिस्टेंट के लिए यहाँ पर आप देख सकते हैं मल्टीपर्पज़ के लिए तो इस तरीके से आपको फ़ीस देखने को मिल जाएगी। बाकी यहाँ पर जो है नेम ऑफ टेस्ट, यहाँ पर किस तरीके से आपका सिलेक्शन प्रोसेस रहेगा, एग्जामिनेशन किस तरीके से होना है, वो यहाँ पर दिया गया हुआ है। ऑफिस असिस्टेंट के लिए रीजनिंग और नंबर एबिलिटी पूछा जाएगा, forty forty question forty forty marks के, फोर्टी फाइव यहाँ पर जो है आपको टाइम दिया जाएगा। ऑफिस स्केल वन के लिए अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर सेम ऐसे एज it देखने को आपको मिल जाता है। नेक्स्ट यहाँ पर ऑफिस असिस्टेंट मल्टीपर्पज़ के लिए अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर आपको जो है पांच सब्जेक्ट देखने को मिल जाते हैं, जिसमें यहाँ पर जो है आपको 200 क्वेश्चंस 200 मार्क्स के, जिसमें आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा। ऑफिसर स्केल वन के लिए अगर आप लोग देखते हैं तो यहाँ पे reasoning, computer knowledge, general awareness, English language से आपसे यहाँ पर जो है क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। हिंदी लैंग्वेज यहाँ पे जो इस तरीके से ऑल ओवर अगर आप देखें तो two hundred question two hundred marks के, जिसमें टू घंटे का आपको समय दिया जाएगा। यहाँ पर यहाँ पर ऑफिसर प्लीज़ नोट इस तरीके से दिया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर जो दिया गया है main exam for call letter document जो आपको यहाँ पर जो है सही तरीके से अपलोड करना है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर जो है अच्छे से चेकआउट करके इसमें फॉर्म फिलअप करना है, कोई गलती आप नहीं कीजिएगा। बाकी यहाँ पर लिस्ट ऑफ मीडियम एग्जामिनेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है, ठीक है, पोस्ट ऑफ ऑफिस असिस्टेंट की, तो ये पूरा टेबल यहाँ पर दिया गया हुआ है, इस तरीके से आप चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। हिंदी इंग्लिश जिसमें आपको यहाँ पर एग्जाम के बारे में डिटेल्स देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर पूरी ही डिटेल्स दी गई हुई है।
इंडेक्स यहाँ पर दिया गया हुआ है, ठीक है, किस तरीके से आपके यहाँ पर जो एग्जामिनेशन में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ठीक है। एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में दिया गया हुआ है, यहाँ पर आपको pandemic Covid the period may be do to held, इस तरीके से यहाँ पर आपको गाइडलाइंस भी देखने को मिल जाती है। इंटरव्यू एप्लीकेशन, यहाँ पर जो इंटरव्यू के बारे में दिया गया हुआ है, application only for post of officer one two and three के लिए ही यहाँ पर आपको बुलाया जाएगा। तो ये चीज़ भी यहाँ पर काफ़ी अच्छी है, ठीक है। बाकी आप ऑफिस असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, बैचलर डिग्री से अगर आप पास है और कंप्यूटर नॉलेज अगर आप लोग के पास है तो। तो इस इसकी यहाँ पर लिंक जो है मैं आप लोग को पीडीएफ की डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से आप इसको डाउनलोड कीजिएगा, ठीक है। किस तरीके से यहाँ पर आपको फ़ोटो अपलोड करना है, अप्लाई करना है, वो दिया गया हुआ है, कोई गलती नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपके यहाँ पर जो है फिर करेक्शंस के भी यहाँ पर चार्जेस लगेंगे। फोटो साइज़ आप देख सकते हैं, सिग्नेचर किस तरीके से अपलोड करना है, ठीक है, कौन सी फोटो यहाँ पर अपलोड करनी है, आपको फोटो पे ध्यान देना है, ठीक है। लेफ्ट थंब इंप्रेशन लगना है, हैंड राइटिंग से डिक्लेरेशन लगना है, ठीक है। बाकी आपको यहाँ पर जो है टेंथ क्लास की मार्कशीट लगनी है, उसके अकॉर्डिंग ही आपकी यहाँ पर सारी डिटेल्स फिलअप होगी, जिसमें आपका नाम, फादर नेम, मदर नेम, तो आपको गलतियाँ नहीं करनी है। एसएमएस और मोबाइल नंबर यहाँ पर जो है इसमें ईमेल आईडी और आपको मोबाइल नंबर सही देना है, तभी आपके पास एसएमएस आएगा, नोटिफिकेशन आएगा। जनरल इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हुए हैं, वो आप इसको अच्छे से रीड आउट कर सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं इस नोटिफिकेशन में। कॉल लेटर की जानकारी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है, ठीक है। तो किस तरीके से यहाँ पर जो दिया गया है क्लिक टू अप्लाई, यहाँ से जो है आप ये पीडीएफ में सारी डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगी। ऑफिस असिस्टेंट की मल्टीपर्पज़ में कितनी पोस्ट हैं, कैटेगरी वाइज यहाँ पर आप चेकआउट कर सकते हैं, जिससे आपको पता चलेगा कौन से स्टेट में कितनी पोस्ट हैं, ठीक है, कौन से ग्रामीण बैंक में कितनी पोस्ट हैं। यहाँ पे उस अकॉर्डिंग ही आपको अप्लाई करना है। पता चला आप उस बैंक के लिए अप्लाई, उसके लिए अप्लाई कर रहे हैं जहाँ पर आपकी कैटेगरी की पोस्ट ही नहीं है या पोस्ट कम है, तो आप अपने अकॉर्डिंग इसमें अप्लाई कीजिएगा, ठीक है। अच्छे से इसको डाउनलोड कीजिएगा, अच्छे से पढ़िएगा, फिर आप इसमें अप्लाई कीजिएगा। तो इसमें जो भी इसमें डिटेल थी वो मैंने सारी आपको बता दी है। कोई न्यू अपडेट और अगर आती है, ठीक है, या पोस्ट बढ़ती है तो आप लोग को बता दिया जाएगा। बाकी अगर आप लोग चाहते हैं कि इस पर मैं वीडियो बनाऊँ, किस तरीके से अप्लाई करना है, कमेंट सेक्शन में आप मुझे बताइएगा, ठीक है। मैं इस पर यहाँ पर जो है वीडियो बना दूंगा किस तरीके से आपको इसमें अप्लाई करना है। तो I hope दोस्तों वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, वीडियो आपको पसंद आया होगा, ठीक है। काफ़ी अच्छी वैकेंसीज आ चुकी है ग्रामीण बैंक में, अगर आप जॉब करना चाहते हैं तो ठीक है, पीओ की भी यहाँ पर पोस्ट है, ज़रूर इस पोस्ट के लिए अप्लाई कीजिएगा, ठीक है friends. इस वीडियो में इतना ही, कोई न्यू अपडेट आती है तो आपको सबसे पहले बता दिया जाएगा, ठीक है। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में।